मेखना पापा आप यहां बस बेटी घर में बात करने वाला था लेकिन तुम आज कल बहुत बिजी रहती हो ना क्या बात है बोलिए वो तुम्हें देखने के लिए एक लड़का इंडिया आ रहा है दीदी मैंने तो पापा से कहा आप इतनी जल्दी शादी नहीं करना चाहती लेकिन क्या करे मेरे भिलाइन क्लियर होनी चाहिए ना इसने मैंने ही शादी करवाने के लिए कहा पहचान वाला है अपने शहर का है और देखने में बहुत हैंडसम भी है तुम इतना सीरियस क्यों हो रही हो अगर तुम्हें पसंद नहीं आया तो कोई और ढूनेंगे कम से कम एक बार जाकर उसे मिल तो लो बेटा यह देखो लड़का बहुत अच्छा है तो कि अज़ा तरें में ही डुल्हन की परीक्षा बिलकुल नया तारीका है ना इसलिए पैरेंट्स ब्लैक मिल करते हैं आहां यह उससे तो बेटर है सबके सामने कॉफी पकड़कर वेटर की तरह खड़े रहना मुझे पसंद नहीं है फिर्स टाइम वाट आई मीन दुल्हे की परिक्षा हां इस तरह से तो फिर्स टाइम ही है शैज सिंपल मैरेज जयाधा पसंद आए सच में रिली मुझे भी पसंद तरह मेरे ड्याद नहीं मानें तूमधाम पसंद है उन्हें तूमाच योए तूमारा नाम किया है इक्स्क्योज मी बिना नाम जाने दूले से मिलने चल्ई आई अग्चलिमुझ इतनी जल्दी शादी नहीं करनी है इसलिह मैं तुम्हारा नाम ही नहीं पुछ और ऐसे ही चल्ली आई रंगा हाँ इस दुन्या में मुझे सिर्फ एक जी नाम से नफरत है रंगा क्यों वो मेरा एक्स बॉइफ्रेंट है इंट्रेस्टिंग एप्रिल 1st फूल्स टे तुम्हारी मां को पता चल गया है तुम घर से भाग आई हो तुम्हें पूरे शहर में ढूलने के लिए आदमी भिजवाय है वो कौन है जिसे तुम प्यार करती हो हां उसका नाम आदिम है वो कावेरी नगर में रहता है हमारा कार ड्रैवर है इस आदमी के बारे में नहीं अपने हीरो के बारे में बोल यह वही है है करना कि यहार मेरे लिए बहुत बार हात के नस्कार है मेरे ले टेंग फुल ब्लट से भर दिया है冬्स्रमें श्रेया लैकल तो तू कुछ करना यार प्लीज, ।ू इससे प्यार करती है सीरिसली चल अभी हम यहां पर है तो राजा राजिश्वरी आर्च है वहां एंट्री हो गई तो बेस्ट क्लब बेस्ट क्लब के बगल में ही एक मंदिर है वहां तुन दोनों शादी कर लेना कैसा लगा मेरे प्लान कि अधिमो उसका डबा प्लान है अगर तुने उसका प्लान फॉलो किया तो वो कच्चु कनकरत्नमा तुन दोनों के टुक्डे टुक्डे कर देगी कौन है यह मेरा फ्रेंड है अधिमो तुन इसका प्लान सुनकर आगे बढ़ेगा तो इसे कुछ नहीं होगा लेकिन तेरे लेकिन तेरे यह हाथ सलामत नहीं रहेंगे कौन है यह मेरी फ्रेंड है तो फ्रेंड के जैसी रहो जास्ते ओनने का नहीं एक दूंगा ना अकर ऐसा है तो तुम्हें कोई अच मतलब तू नहीं तुम दूनों की शादि सब्सक्राइब कर ठेक्था में कांट कि नहीं है तुम नहीं। लेकिन कोई भी लिग कर सकता है ना इसके जैसा जो हो अजीब आदमी है अरे सुनना कहा जा रहा है तू अब हलका होने जा रहा हूं तू भी साता रहे क्या गदा शादी के अपला लीग होगा यह सुनकर मेरी पहली लीग हो चुकी है अच्छी उस तरफ मुण हालो कंचु कनक रत्मा मेडम तुम्हारे पोन का इंतजार कर रही थी अपने ड्राइवर से कहो कि गाड़ी तेज चलाए नहीं तो यहां इस ड्राइवर के साथ छादी नहीं सुहाग रात भी अच्छे से हो जाएगी अगर ऐसा कुछ हुआ तो वह कोई जिन्दा नहीं रहेगा अब मेरे साथ टच में रहो मैंने के साथ रहकर इंफर्मिशन द रहे हैं अब हाग भाग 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 बाग अठीक्ट अठीक करें आज है और यह कुंद्ली तो वैक्ट देंगे तो फॉलो करो ना अपने लीडर को फॉलो करो ना यार क्या कमर इसकी आप इसके साथ भाग रहा कि पूरी जिंदकी भागता रहा रहा इसके साथ बहुत ही मज़ा आएगा जलो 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 जब्वे लोग मेरी बातो इदर आओ इस तरब गहें जाओ भागो बागो जाओ सोना जणू प्लीज कम आखे टेपल इस कर इंच चलो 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 मंगलसूतर क्या है कमिने तुझे तारे का यहां करें शादी हो रही है आजा चलो चलो रखना मा तुमिया कड़ी क्या कर चलो चलो जा सब अजय को आपके वाग सपना तरफ दंग दो आपके वाग नुचिछ एले आदेमों अब जाल दी समंगे शुत्रमांद अपना हाथ जरी उसके खेले में आपके वाद आपके वाद हो कैसा लगा यह क्या है शादी के बारे में तुम ही इंफरमेशन देकर अब तुम ही शादी करवा रहे हो तुम इधर क्यों तुने क्या लिए किया यार कि तुझे शादी करने के लिए यहां आने की क्या ज़रत तुम इधर के लिए वागवान के फोटो के सामने हार पहना कर शादी कर सकता था ना तुम्हारा दिमाग खराब है क्या अगर पकड़े जाते तो जान चली जाते अच्छी नहीं मिला तो जीना भी कोई आपने यह सब क्यों किया यह मुझे नहीं पता मगर मेरी मा के बिना मेरी शादी हो रही थी इसलिए में दुखी थी आपने जो किया उस वज़े से मेरी इच्छा पूरी हो गई थैंक्स भाया मुझे मस्त किक मिल गई तुम दोनों को किक की प्राप्ति हो अस तु इस एमेले कनक रतलम्मा को तुने रोड़ पर कुट्टे के जैसा भगाया है ना पर एक बात याद रखना तू खुद मेरे पास आकर मेरे पैरों में नहीं गिरा तो उन अंग्रेजों ने हमें आजादी क्यों दी क्यों दी बोलो ता कि हम अपनी मर्जी से जी सकें अपनी मर्जी से उड़ सकें अपनी मर्जी से शादी कर सकें तुम कर रहे हो फैमिली वलातकार अरेंजा थैचार गेड आउट क्या समझीती मैं ऐसा बोलूंगा ऐसा लोगें में डाल सकता है यह आपको अभी जाकर पता चला पिछले 30 सालों से मेरी उसकी दोस्ती है बस उसे किक मिलनी चाहिए उसके लिए कुछ भी कर सकता है वाव वाव वाड़ स्ट्रेंज क्यारेक्टर है ना उसके बारे में सुनते ही मुझे शौक लग गया तो उसके साथ जो रहेगा उसका क्या हाल होगा सोच कर देखो सिंदगी में दोबारा उससे कभी नहीं मिलूंगी ऐसा सोचा था लेकिन फैर से उस आदमी से मुलाकात हो ही गई वो भी मेरी बहन की वज़ेसे ही क्या क्या रही है तो इस आदमी से प्यार करती है हाँ ए बहुत बड़ा पा श्री रंगा ओ गुद मॉर्निंग सर वेरी गुद मॉर्निंग जॉइन करने के बाद एक ही महिने में बड़े-बड़े मोबाइल कंपनी के साथ तुमने हमारी कंपनी को कॉम्पिटीटर बना दिया वेल डैन मैं काम छोड़ रहा हूं सर बहां बट वाई तुम जैसे टैले हलो एक्सक्यूज मी सुनिये तो मैं आपसे ही बात कर रहे हूं हलो सुनिये तो हां बोलिए क्या बात है मेरी बेहन आपसे प्यार करती है क्या कहा तुमने तुम्हारी बेहन मुझे प्यार करती है वह खुबसूरत देखती है फिर तुम्हारे जैसे बगवास पहले मेरी बा किसी के भी जान जोके में ड़ा सकते हैं किसी दूसरी के प्लान को अपना प्लान बता कर चीटिंग करते हो दो गष्टन में एक आधमी का गला पकड़कर उसे नदी में डुबा दिया था ये मुझे पता है तुम्हें करें करें अब ही कर देता दॉन कमान मैं चाहती हूं मैं चाहती है कि मेरी बेहन तुम से नफ्रत करने लगे तमहारा नाम सुनते ही वो चड़ जाए इतना ही इसके लिए इतनी एमोशनल हो रही है, come on, come on, come on, come on, come on, आज़ो, turn, क्या दिख रही हो, तुम जैसे फ्रिज में से अभी आम निकाला है, तुम तो इसको बसूरत कह रही थी, दीदी, जानू, अगर तुमें उस्से प्यार था, तुम उसे डारेक्ट आके कहना चाहि अपने किक के लिए मैं सामने वाली की जिन्दगी से भी खेल सकता हूँ, जब मैं चूटा था ना, तो अपने फ्रेंड अदिमो को स्विविंग भूल में धक्का देकर मार दिया था मैंने, अभी तक उसकी बोड़ी भी नहीं मिली है, यह नहीं बताये तुमें से, जमाग लगा ना, तो जैसे तलवार की धार पर चलने वाली रड़की मेरी जिन्दगी में आई तो बस किक किक मेलेगी हां, हलो बस तुम मान जाओ तो तुमारी लाइफ एकनम सटल, लाव यू, लेक्सन, वान, टू, थ्री, ब्लास्ट, नहीं, वो मेरा है, तुमेरा है, तुमेरा मैंने अपना प्यार सेट करने के लिए कहा, तो तुमें अपना ही प्यार सेट कर लिया, मैं क्यों बढ़ूंगी उसके पीछे, हां, तु जानती नहीं है, वो बहुत बड़ा चीटर है, तुझे भी दोखर देगा, अब ये नाटक बन करो, ये सब तुमारा डर्टी ड्राम है, मैं ड्रामा कर रही हूं, तुम्हें चाहिए था ना, अब देख, मैं क्या करती हूं, मेरी बात नहीं मानेगी तो पश्टाएगी, वो अपनी मीठी मीठी बातों से तुझे फंसाने की कोशिश कर रहा है, समझी, मुझे फंसाएगा ना, और तु फिर तुझे क्या, हमारे पास छोड़ कर गए हैं, मलेशिया, लेकिन अब मेरी समझ में आ रहा है कि उन्होंने तो हमें पर्मानेंटी फंसा दिया, बच्पन में मेरा खिलोना चीलती थी, अब इसे भी चील कर ले जा, अंकल, क्या हुआ बेटी, वो डबबा, ठीटर, मुझे, मुझे I love you कह र अब कितनी देद घूरता रहेगा तू मुझे खोल, अब तो अपना मुझे खोलो, अब तो अब तो अपना मुझे खोलो, मला मराठे माहित ना है, अब बोल तो रहा था, बस इतनी ही आती है, अब इसकी मौत का गाना बजा, यह क्या करना तो, तुने गाने के लिए बोला था ना है, मैटर पे, मैटर पे, तो ने उस दड़की को I love you को बोला, बोलूगा मेरी मर्जी पूछने वाला तू को आने पे, लड़की बहुत ही अच्छा है, तेरे लागे के लड़की यह क्या है, सीधे से बात कर समझा क्या यहां तर यह मैटरमादॉपा, मुझे इसे मर्द हो तुम, यह सब मिलकर तुमें मार रहे हैं और तुम इसका पैर पकड़ रहा हो, ची, शर्म नहीं आती, वह स्वश्च्छ कहा रहा है तु अपने आपको मर्द कहता है। कहीं का इस कमीने को तुझे मारने के लिए पंदलर हजार उपर दिय थे बाइब और यह भाई वह आपके सेकंड शैटप के लिए एजस्मेंट किया है तुझे मारने के लिए चाकुल आई थी ये भी किसी काम नहीं आई भाई उन लड़की इसे सुना रही है और ये एंजय क्यों कर रहे है मुझे तो लगता है ये पागल है मुझे भी लगता है अब इसको मार के क्या फाइदा पैसे तो मिल गए है अबना टाइम ठीक चल रहा है निकल यहां से तहार उट गई पेकार में टाइम इस्ट हो गया क्यों बे दिया हुआ कंपड़ गया क्या हिसाब बड़ा बने हुआ हिसाब करेगा हम अब मेरा चेहरा क्या देख रहे हो जाओ मारू से चोड़ अले अब अब यहां क्या है तरी स्कीम अब एक यहां से में मार खाता और इसके बाद मैं हॉस्पिटल में भरती हो जाता तो इस लड़की को मुझसे सिंपेथी हो जाती और वो मेरे प्यार में पढ़ जाती और यह बात मुझे बिलकुल भी पसंद नहीं कैसी लगी मेरी बंपर स्कीम बहुत अच्छी है अब पर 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 जा रहे हो उस लड़की के सामने मुझे इतना मारा तो उसे वापस कौन बलाएगा तुम्हारा पाप मुझे पर जो पीछे से वार कर रहा है मैं जानना चाहता हूं कि वह कौन है अरे यह तो सब को गधे कितना दो रहा है पागल हो यह ना हो यह जरूरी नहीं है अभी तो यह जरूरी है कि के कम लग रही है यार आस तो तु मेरे हाथ से गया बिटाप प्लीज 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 यह सब देख कर तो मेरे प्यार में बिल्कुल मत पढ़ना है प्यार तुम्हें ची कहो थू कहो कुछ भी कहो मुझे सब चालेगा मैं यह सिंसेरली तुमसे प्यार करता रहूंगा नहीं तो फिर किक कम हो जाएगी अके स्टूपड सुनाओ फूल ओ सुनाओ इडियाट कमान कमान वहाँ अचा लग रहा रहा है सूलाओ हुआ सूपा कमान किना चलब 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 किसी ने बहुत जोर से चूटी काटी काटी मतलब हलके से हाथ लगाया जोर सुनाओ और सिफ आप एक आदमी थे अगर उन लोगों के पता चल गया ना तो आपके चेरे का नक्षा ही बदल जाएगा तुमने कुछ पूछा अच्छा क्या बोलता है पता ही नहीं चलता ठीक से समय नहीं देता लेकिन काम की बात मुझे ठीक से समझ में आ जाती है चल रहे बेटा देखो तुम्हारे लिए पहले बार जाओ आप क्या लाइन मारने जाएंगे अब क्या अंदर का काम अगर मा को पता चल गया तो चपल से मार खाएंगे वह सब तुम बाहर जाके बाद में करना पहले जाओ चलो बेटा यह हुई ना बात इस बेस प्लेस प्लेस व बिरियानी मैं यहां अक्सर राथी किसने डाल दिया यहां का कुक कॉन है नमस्ते मेडम वह मैं हूँ यहां नाया जॉइन हुआ हूँ वराइटी रहेगी सोच कर बनाई कैसी लगी आपको कैसा लगा इसका मतलब आपको अच्छा लगा तो मैं जहां भी जाता हूं तुम मेरे पीशे चली आती हूं क्या तुम मैं दूंसे हैं तुमें यह की तुमिए बात पता है कि तुम मैं प्यार में पढ़ चुकी और बस तुम्हारे अलावा किसी से भी प्यार करोगे तुम हां यह काले पीले कैसे भी चलेंगे तुमको यह ऐस बालवाला क्यों मुझे तो यही पसंद है प्रोडी को पैर करोगी तोर एस बटले को पैया करोगी तोर यह पतरे के हैं कुआ हो क्या क्रोचें पेंगी नुबooo आपका नाम क्या है हल्व जी हल्वा है I love you बतले नहीं है अवे तुने अब देख मैं तुझे कैसे केक देता हूं बटले तुन्हें अभी जबना पेट कम करना शुरू कर दिया है बटला नहीं हल्वा हल्वा राज अपसे लड़की को देखा दो उससे परिशान किया दो मार मार के बरता बना दूंगा तुझ मैं यहाँ लड़की तुछ से प्यार करेगी है मेरे जैसा क्लर है क्या मेरे जैस मामल इंसान नहीं है सर आपको पता है सर आपके एक लुक से लड़किया बेहुर शोकर गिर जाती है अभी सापका नौकर बन जाता हूं उस लड़की के बारे में आप जो इंफरमेशन पूछेंगे मैं पटा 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 दूंगा चलिए सर उस लड़की से बात करके उसे बात करेंगे सो बहुत चीप नहीं लगे जवान है सर जवान है जाएगे बात करेंगे िक आईगे पर ले जा रहें आप लड़की को और यह विए विली विली सूपर है यह बाइक तो तुम्हारी है क्या मेरी फिर तो ठीक है तुम किसी जाओगे मेरे पास कार है ना किसकी दोस्त आपकी सब्सक्राइब कोई भी नहीं है कोई भी नहीं है तुझे बजाने के लिए कोई किस नहीं दिया और लाइसेंस सर गारी मेरी नहीं है तो लाइसेंस कहां से लाओंगा अरे सर मैंने कुछ नहीं किया आप नहीं आपको जो चाहिए वो लेकिन मुझे पुली स्टेशन लेकर मत जाओ सर आपके हाथ जोड़ता हूं जो मैं मांगूंगा मुझे देगा बिलकुल दूंगा आप जो मुझे चाहिए थी वो मैंने ले ली है पुली स्टेशन में गई हुई गाड़ी शमसान में गई हुई बॉड़ी यह दोनों कभी वापस नहीं या थी तुम चिंता मत करो मैं उसे जहन्नुम में से भी ढूंड कर उसका कचुमर बना दूंगा नमस्कार साहर यह कैसर मैं आपके लिए वेटिंग और आप मेरे लिए पुरा गाव सर्चिंग मेरी एक बहुती चोटी सी इच्छा है सर बस किसी भी केस में फिट होकर दो दिन पु पुलिस स्टेशन में आपके इच्छा पूरी करने वाला हूं पुलिस स्टेशन है गौर्मेंट का गेस्ट हाउस नहीं है समझाए तुम इस लड़की को कई दुनों से फालू कर रहे हो सही है और इसे प्यार करने के लिए मजबूर कर रहे हो सही है यह बात है इसमें केस के केस है सर अगर केस बनाना तो ऐसा होना चाहिए कि जमानती नहीं में बहुत ही खतरनाक तरीके से मुर्डर हो गया लिख लीजिए एंकाउंटर करने के लिए राइफल रेड़ी करो हमल्दार मंजू लाठी में जल्दी से मिर्ची पाउडर लगा कर तयार करो आजाओ सब ल किसे पैदे को पैदा किया अभी तक तुने केस नहीं बना यह चोटा केस नहीं है चेरचाड़ वाला है चेरचाड़ का हो या भीड़ भाड़ का हो जहां मिलता हुआ अरे बाहर निकल बाहर यहां चुपा बैटे नहीं देखे बेटा तो मेंटली था यहां वयातरा घ्र्द करा क्यों मेरे फंली स्टेशन और आ ano शुपत है इसी जोब। पापाँ हांचे क्यों मार आलमानी समाले है नंदेडिक इना को क्या कर दिया अपने बेटे को जान से मारते का क्या है आगा नहीं इसे दूझा आपा नहीं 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 गोली चला दूगा गोली चला दूगा आई! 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 बहुत सब्टा लाओ शो इन गाव अरे इन बाप बेटों ने तो मुझे कहीं का नहीं छोड़ा पुरे स्टेशन में मुझे सटा साट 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 क्यों बारा था बोलो कुछ जादा इमोशनल हो गया था इसे लिए ओवर एक्टिक करने लगा था लेकिन बाद नेट्रल न मेरी गल्फरिंड के बारे में कि बोले ही नहीं लड़की बहुत अक्ची है मैंनो तो कपका डिजाइड कर लिया वही मेरे घर की बाव बनेगी है सुपर पापा अब वो रही मेरी गल्फरेंड मैं मैं उसे बात करता हूं बेटी बाप बेटे को इस तरह दारू पीते देखकर तुम गब्राव मत मैं ज्यादा दिन तक जिंदा नहीं रहूंगा मुझे कैंसर है हार्ट कैंसर है बेटी बसकाल या परसोता की मैं रहने वाला इसलिये इसलिये जब तक मेरी जिंदगी है बेटी बैए मैं मैं खुल कर जीना चाहता हूं डबग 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 मैं मेरे पापा बड़ एक्टर है पुलिस सेशन में देख लिया था ना और मेरा ये दान स्टाइल देख के मेरे प्यार में मत पढ़ जाना प्लीज ये बगवान क्या है ये संब ये लो ये लो ये लो बाद में ये लो ये लो ये लो ये लो ये हाँ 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 ट्रिंक स्यादा होकर गिर गए तो हमें इस अड्रेस पर पांचा देना हाँ ओ गॉड वाट रिजी चारेक्टर वाट फादर वाट असन अच्छा तो तुमने उन दोनों बाप बेटे को ड्रॉप किया होगा अचली मैं गैस करता हूँ ड्रॉप नहीं किया होगा अमा राइट पापा वन मोर पैक ब्ली मम्मी बनाएगी पैक पागर पागर फामिली है इन्हें यहां लाने के लिए थैंक्स बेटी बेटा कीकू तुम्हारा स्लीपिंग पैक तैयार है पागर पागर पक्रिंग बनाव पीयोज अच्छे दूद भी नहीं पीता है इसकी वजह से मेरे पती भी ख़राब हो रहे है इससे पागल समझू लेकिन यह पागल नहीं है कोई काम नहीं जानता हो ऐसा भी नहीं है एक दिन मेरे पास आकर बोला मुझे काम मिल गया है 50,000 सैलरी है बताया भगवान का दिया जला कर उनका शुक्रिया आदा किया मगर अगले दिन आकर बोला मैंने काम छोड़ दिया है मैंने वजा पूछी तो किक नहीं है कहा इसकी शादी करवा कर इसे लाइफ में सेट करना चाहती हूं लेकिन इसके बारे में जानकर इसे कौन लड़की देगा हम कहीं उनसे लड़की ना मांग ले इस डर से हमारे जिश्तेदार भी घर नहीं आते इसे लाइफ में सेट होता देखना चाहती हूं एक माह हूँ न और कर भी क्या सकते हूं बैसे तुम्हारी चादी हो गई है आंटी कि मुझे यह पसंद नहीं है तो इसे तुम भर छोड़ने के लिए क्यों आ गई है मुझे तो वो बिल्कुल भी पसंद नहीं है तो मैं उसे इस तरह से फॉलो क्यूं कर रही हूँ आपको किसी इंसान पर या तो गुस्सा होगा या फर प्यार होगा पर मुझे उससे दोनों क्यूं है कि गुंसे कुछ कहना चाहती हूं मैं किसी का मणर करना चाहता हूं पर मंणर क्यों सकते हैं कर तो देख सर काटके हाथ में एक तुमनें कुछ निकाले था सब्सक्राइब कर रही हूं बात क्या है वह बोलो क्लीनिंग कर रही हूं गहिस्टर्मात करो बात क्या है वह बोलो माई डियर लक्स ब्यूटी तुम्हें देखता हूं तो चिकनी चमेली गाने की एकदब करीना जैसी ब्यूटीफुल लगती हो तुम्हें इतना ज्यादा काम करने की क्या जरूरत है कितना मेहनत कर रही हो तुम अब देखो यह पेट यह बटला मैं तुम्हें कोई खुशी न करना चाहिए अब मैं तुम्हें देता हूं सच में यह थैंक्यू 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 थैंक दूद में पॉईजन मिलाकर वही सुसाइड नोट लिखी है ऐसा लिखूंगा मुझे बहुत पेट दुखता है दर्द सह नहीं पा रही हूं जिन्दगी से परिशान हो गई हूं इसलिए जहर पी के मर रही हूं वह जहर वाला दूद पी दे ही तड़ा तड़ब के मर बुऩरिंग है मले भीखूंग हम गवुत दुख कलने बतार केल चक्शनागी है रंच यू डूद फुल आयो हैं योगर ने मैं में पाल सक्शाओ जब को दिन्द किन्देवकरिं किकु लड़की सूप पर है तुम्हारे लिए थोड़ी ज्यादा है हाँ हम यह पकड़ो यह पैसा तुमारे डोनेशन के लिए थेंक्यू तुम मुझे कुछ बोलना चाहती हो और मैं तुमसे कुछ सुनना चाहता हूं क्या बोलू आई लव यू कह दो ना जनेमन तु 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 तो रोज भाही पुराने तरीके आजमा के मुझे पठाना चाहते हो मैं परिशान हो गई तुमसे कितनी एक्सपेक्टेशन रखी है मैंने तुमसे तुम किसी काम के नहीं हो यूसलेस प्लीज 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 लगता हूं तो आई लव यू बोल दो ना पसंद आना अलग बात है और प्यार होना अलग बात और तुम मुझे बहुत पसंद हो लाइफ में बहुत से लोग पसंद आते हैं पर प्यार एक से होता है सो स्वीट यह भी बात है पसंद करना और लव करना दोनों अलग अलग बात है इसने तो मुझे कंफ्यूस कर दिया किकु मैं तुम्हें बहुत पसंद करती हूं तुम्हें पसंद करना पसंद नहीं आए तुम्हें लिखना परना होगा यह लेंगविज तो हम कैसे भी सीख लेंगे लेकिन बौड़ी लेंगविज शीखना बहुत ज़रूरी है इसे लिए तो मैं यह बौड़ी लेंगविज की बुक लेकर आया हूं है हिंदी आप बोलिए उसे कैसे बारना है बॉल हम बं लगा देंगे देंगे उसके साथ इसे भी बं लगा देंगे यह तो ही है बैसे बहुत लगेंगे ना प्राब्लम दस लाग ए मैंने तुझे जो फोटो दिया था वह फोटो तो ब्लैक और वाइट था तेरे पास कलर फोटो कहां से आया यह उसका कलर जिरॉक्स करवाया अरे यह बात तुझे पहले ही बताना चाहिए था ना कुछ भी करके कर देंगे लाग से लगता इस बार उसका काम तबाह हो जाए किस भी साथ में है पहले से लेकर भागना है अरे यह गाली लेकर करा जा रहा है कि बॉब लगा दिया क्या अबे दस लाग देकर उसने खुद अपने नीचे बॉब लगा लिया पीछा करो तू मुझे कबाड़ वाली बाइक पकड़ा कर फुद फर्स्ट क्लास एसी वाली गाड़ी में घूम रहा है चल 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 जल्दी कर नीचे उतर चल अभी निकल ले चल निकल निकल रहा है कि नहीं खुद भी काला है और सफेद गाड़ी में बैठ रहा है अब जब मैं ड्रा सब्सक्राइब करने लगते हैं लेकिन आप है अगर किसी के बच्चे लाइफ में सटल नहीं होते तो पैरेंस चिंता करने लगते हैं लेकिन आप है कि उसी को सपाउट करते रहते हैं आप भी बताएए अंकल क्यों इतना वो गॉन्फरेंस है आपको उस पर वो मेरे जैसा नहीं है बेटी इसलिए एक्च्वली मैं बच्पन में इंजीनियर बनना चाहता था हाला ठीक नहीं थे इसलिए बैंक में काम करना करता है वही मेरे साथ भी हुआ यह सब के साथ होता है मेरे बेटे के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए वो जिन्दगी में जो चाहता है उसे वो मिलना चाहिए जो काम वो नहीं जानता है उसे वो छोड़ देता है अभी जो करने गया था वो उसके लाइक नहीं था इसलिए उसन जनमें तो ये सुधरने वाले हैं नहीं ये लिजिए देखो बेटी जानती हूँ मेरा बेटा नालायक है लेकिन एक बात तो सच है वो तुम्हें बहुत चाहता है तुम हमेशा उसके साथ रहोगी ऐसा मुझसे वादा करो करू बेटी तुम उसे इतना टेंशन क्यों देती हो कि थीक से खाना भी नहीं खा पाता है है पसंद और प्यार के बीच में क्या फ़र्क है इसी बात को लेकर वो परेशान रहता है उसके मन की शांती के लिए जाकर उससे दो बातें कर लो जाओ बेटी क्यों नहीं आ सकती हां हाँ आ सकती हो जाकर उसे बात करो पहले तो अक्यले पीछे पड़े थे अब पूरी फामिली मेरे पीछे पड़ गई है अचा पापा वोट इस अरे कुछ नहीं बेटा कुछ नहीं चलो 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 पापा यह क्या कर रहे हो तो मैं पूछ रही हो लाइफ में क्या बनना चाहते हो तुम लाइफ में लाइफ में लाइफ में लाइफ में डॉक्टर लॉयर सौफ्ट्वेर एंजिनियर पुलिस ओफिसर पुलिस ओफिसर बनना चाहता था तुम्हारा टालन्स सौफ्वेर एंजिनियर पर तुम्हारी फिजीक पुलिस ओफिसर जैसी है, मुझे पुलिस ओफिसर बहुत पसंद है, तुम उसके लिए ट्राइ करो ना, हाँ करूँगा, करूँगा, मैं पुलिस ओफिसर बनूँगा, रहने दू, उसके बाद तो तीन-चार दिनों तक मैं उससे नहीं मिली थी, और नहीं उसने मिलने की कोशिश की, लेकिन मेरे कहने पर उसने जॉब जॉइन कर ली, ये सुनकर मुझे शौक लगा, उसके काम पर जाने से मैं बहुत खुश हो गई, और उसके बाद मेरी पूरी लाइफ ही ब ट्रॉपिंग, पेकप, शॉपिंग, गिफ्ट्स, ऐसे ही पूरा दिन चला जाता था, मेरे मूझ से आले भी सुनने के लिए मेरे पीछे-पीछे गुमता रहता था, और मैं भी जान-बूझ कर नहीं कहती थी, कुछ भी कहो, एक लड़के को पीछे गुमाने में बहुत मज आता है, वैसे मैं इतनी जल्दी तो नहीं कहना चाहती थी, लेकिन आखिर में वो दिन आ ही गया, वो तुम्हारे लिए सही लाइफ पार्टनर नहीं है, तुम उसे प्यार करती हो, इसलिए वो तुम्हें अच्छा लगता होगा, उसने तुम्हारे साथ जस्त थर्टी कि तुमने अपनी जिन्दीगी के थर्टी मिनट्स वेस्ट कर दिये, उसके बारे में मैं भी ऐसा ही सोचा करती थी आंकल, पर उसके करीब आने के बाद, उसके बारे में पता चला, कि वो बहुत ही अच्छा इंसान होना ही काफी नहीं है, जिन्दीगी में और बहुत सारी चीजें महत रखती हैं, उसमें मुझे ऐसा कुछ भी नहीं दिख रहा, जिससे मुझे वो परफेक्ट लगे, ऐसा नहीं है अंकल, जिसने कभी अपने माबाप की बात नहीं सुनी, सर्फ मेरे लिए, सर्फ मेरे लिए अंकल, अब उसने जॉब भी जॉइन कर ली है, और पता है, ड्यूटी जॉइन करने के चौथे दिन ही उसने काम छोड़ दिया, यकीन नहीं हो रहा ना तुम्हें, उसके ऑफिस जाओ, पता चल जाएगा, स्कार स्यूजू, आफ तर नहीं सिरांगा, जूछ बनाफ, पता है, अब विल्क श्रीडरंग से उसको है, यह हैं सकता है, यह श्यूजू, नहीं सुनागा, अब यह है, यहां, विल्कूटी और नहीं सुनागे, और यह जूड़ देए, अब दे लिए, जूड़ पहले प् कि अब आई दियर कम आई तुम यहां पर और मुझे किसी ने बताई नहीं कि तुम आई हो वह क्या है ना जहां मैं जॉब कर रहा था आदमें उसे उदार पैसे मांग रहा था कि यह प्राइविट जॉब ऐसे ही होता एक दम खूण चूस लेते हैं आज मैं बिजी था यह नो बस करो और कितने दिनों तक जूट बोलोगे हां तुम्हें पता चल गया भगवान का सम थोड़ी जर में बोलता यह करो थोड़ी देर में बोलता वो करो नर्क थी वह जगे नर्क में काम कर रहा था मैं आपर वाट रलीफ सची में नर्क में और नहीं तो क्या काम पे जाने वाला यह तुम्हारी पसंद के नहीं किा यह मेरी पसंद की जॉब लिस्ट में था इसलिए क्या सिंपल ठीक है और यह जॉब की छोड़ी चोड़ी े Register पता नहीं मैं बीचुन रहा दूएं घुम को य काम करने के यह लायक ही नहीं हो अंकर ठीक कहते हैं तुम जैसा इन्सान इन सवालों का तुम्हारे पास कोई जवाब नहीं है अगर कोई यही सवाल मुझसे पूछेगा तो मैं क्या जवाब दूँगी बताओ कुछ मत बोला सालिन रहना हाहा हा लेकिन मुझे वंशीन के तरे काम करना बिलकुल पसंद नहीं है कोई मुझे लाग रुपे पगार दे और काए क्वे देख सब्सक्राव कि जैसे-अगे बढ़ते हैं कि इतनी चुशी के साथ दा सब्सक्राब. किसे का भावा राइट और रोंग क्या है मुझे नहीं पता लाइफ में केक है या नहीं यहें यही अ Children यह हैं अकर तुम तुम δोक्त इंसान नहीं तुम दोगे बात अधि कर बैठी है भीलती है만्तों मैंने प्र submissions you got me लेने में प्यार किया है प्यार के लिए के लिए हैं अकkommenि पने बहुत दिनों से तुम्हें एक बात कहना चाहती थी मैं, और तुम भी वही बात सुनना चाहते थे मुझसे, पर ऐसे समय पर बोलना पड़ेगा, यह कभी नहीं सोचा था, बोलो, बोलो करके मेरे पीछे पड़ गए थे, तो आज मैं कह रही हूँ, I love you, I love you, but I hate you, लोग एक होने के लिए यह बात कहते हैं, पर आज मैं, मैं अलग होने के लिए कह रही हूँ, I love you, but मैं तुम्हें देखना भी नहीं चाहती, I never want to see your face again, और उसके बाद मलेशिया मुझे एक साल हो गया, मैं उसके बाद उससे कभी नहीं मिली, वो अभी भी खुद को ही सहीं समझता है, पर गलत है न, हाँ, या, मुझे भी इस तरह के कैरेक्टर वाले लोग पसंद नहीं है, क्या तुम अभी भी उस लड़के से प्यार करती हुआ नो नो तुम्हें बताना चाहती थी इसलिए बताया, यहां आने से पहले मुझे शादी में इंट्रस्ट नहीं था, लेकिन अभी मेरी सोच बदल रही है, तुम्हारा इस तरह से बातें करना मुझे बहुत पसंद आया, तुम से शादी करने के लिए मेरी तरफ से हां है, और मेरी तरफ से भी हां, अर यू शूर, येस, वेरी शूर, ऐसे अलग करेक्टर के लोग सिर्फ तुम्हारे शहर में ही नहीं रहते, तुम्हारी शिंदगी में भी कोही आया था क्या, आपको आपकी कहानी में किसी से प्यार हुआ है, मगर मेरी कहानी में, मैं उस क्यारेक्टर से नफरत करता हूं, इंडिया में Most Successful पुलिस ओफिसर हूँ मैं, मैंने बहुत सारे केस सॉल्व करके, बहुत सारे क्रिमिनल्स को रास्ते से हटा दिया डिपार्टमेंट में कोई भी नया जॉइन करता है तो उन्हें मेरे काम की और मेरी सिंसियारिटी की मिसाले भी जाती है चोरों से लेकर माफिया तक बिंदों से लेकर टेररिस तक सब का ख्योई खत्म कर दिया था मगर अभी भी एक चोर ने मुझे डिस्टरब रहा है एक नहीं दो नहीं पूरी चौदा चोरों की एक सौपचास करोल रुपए लूटे है उसका केस गर्वन्मेंट में मेरे हाद में साबा गए वो ये क्यूं कर रहा है पता नहीं कहा रहता है पता नहीं वो कैसा दिखता है वो भी किसी को आखिर वो चोर है कौन आज तक वो किसी को दिखा नहीं और वो पूरे स्टेट में लूट कर तबाही मचा रहा है इस राज्य का ग्रेह मंत्री हूँ मैं इसलिए मैं तुम्हें फूल पावर देता हूँ उसे गिरफतार कर इस फाइल को प्लोस करो और पहली चूरी हुई जुलाइ में पांच को हुई दस दिनों में आप लोगों के हिसाब से सत्तर करोड लेकिन मेरे हिसाब से इस से भी ज्यादा उसके बारे में मैं आप सबको कुछ बताना चाहूँगा डॉक्टर्स, बिजनस्मेन, एमेलेज, मिनिस्टर्स, किसी को भी नहीं छोड़ा अज सुबह ही आपने टीवी पर उसके बारे में इंटर्व्यू दिया है तुमारा अंदाजा सही होगा, ये कैसे हो सकता है, प्रूफ करो मेरा अंदाजा कभी गलत नहीं होता तुमारा अंदाजा ये है सुपर्रंगा के आपने बैस्ता के च्राश। हाई 파ार्टनर मैं जानता है तू मुझे फोन करके पार्टनर अ वे कौन है तेरा तू जोने चोरी में मेरी वधनकी तो पार्टनर हुआ ते रहे हिसा बेजू कै पार्टनर तू मुझे अपना पार्टनर बना के बहुत बड़ी गल्थी कर रहा है वो क्या है कि जब तुने मेरे हाथ में गोली उतारी थी उसी वक्त तु मेरा पार्टनर बन गया था ए अगर मैं तेरा पार्टनर नहीं होता न तो बंदूग की गोली सीधे तेरे सीने में उतार दी होती मैंने उस गोली को जान तू तो ये मज़े के लिए कर रहा है क्योंकि किसी को चैलेंज देना तुझे पसंद है ना कुछ नहीं बोलना पाटनर नहीं बोल तेरी बाटों में मुझे ओवर कॉन्फिडेंस नजर आ रहा है तुझे कोई पकड़ भी नहीं पाएगा ये सोचना भी मेरे पाटनर ये तो म अंदाज अलगाया तुने सूपा ये पहली बार तुने नहीं बात की तू मेरा एकदम करक्ट पाटनर है मगर एक बात हमेशा याद रखना पाटनर तू मेरे कितने भी पास रहे लेकिन मुझे कभी पकड़ नहीं पाएगा तू मुझे बहुत परेशान कर रहा है तुझे अरेस्ट किये बिना मुझे चैन नहीं मिलेगा कैसे करेगा पार्टनर मैं किस तरह रहता हूं तुझे पता है नहीं पता है मैं कहां रहता हूं पता है नहीं पता कल मैं किसके घर पर चोरी करूंगा पता है नहीं पता और मैं कैसा दिखता हूं ये पता है नहीं पता लूजर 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 वाव इंट्रिस्टिंग आए नॉट एनिमोर वाइ तुम तुम्हारी स्टोरी वाने क्यरेक्टर से मिलना नहीं चाहती हो लेकिन मैं मेरी स्टोरी के क्यरेक्टर को मिलने के लिए बेकरार हूँ मलेशया आने का मेरा एक ही मकसद है उसे अरेस्ट करना क्या हाँ मुझे पता है उसे पकड़ना इतना आसान नहीं है मगर मेरे पास एक क्लू है लूजर लूजर यही है उसका दिया हुआ क्लू ये क्लू डिकोड करने के लिए मुझे दो दिन लगे लूजर को उल्टा करके प मलेशिया में ही है इस बार मेरे हाथों से उसका बचना नामुम्किन है उसकी परचाई को भी मैं पहचानूगा एक्सक्यूज में प्लीज या अटिस आपको पता है नहीं आपको पता है मुझे भी नहीं पता है वन, तू, तू, त्री, नाव फिल दे गेम स्टार्ट दीदी, दीदी, चुम्राचुलेशन्स, नेक्स्ट विक तुम्हारे इंगेजमेंट फिक्स हो गई है अरे वो छोड़, देखर भी अनजान जैसे चला गया कौन? और कौन? वो किकु रंगा किकु रंगा यहां यहां है यह संकर तू इंग्साइट क्यों हो रही है वो फिर से मेरी लाइफ बर्बाद करने आया है वो वही तो है ना? I mean, कोई और तो नहीं कोई और नहीं हो सकता नहीं मुझज़ और पार मुझ़ इंग्सोरण्स अग्सोरण्स मुझ़ अटिव ज्यूड़ अग्सोरण्स वहां and I believe in instant justice that's my inspiration reason for visiting Malaysia मेरे पार्टनर के लिए मैं यहाय हूँ did you find him? definitely he will get me I will take him away any failure so far? I don't know the meaning of failure so far but I am not a loser I am not a loser Hi partner Ranga Shree Ranga in a paper interview I am not a loser what a photo I thought you are here but you are given me loser break me hat's off urgently I want to meet you I want to meet you I will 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 meet you अब तो तुम्हें अरेस्ट करके ही रहूंगा नहीं कर पाएगा दोस्त December की ठीक 16 तारिक को तेरा लास्ट चांस है तब मुझे पकड़ सके तो पकड़ ले नहीं तो उसके बाद अपने पाउँ सर पर रखेगा फिर भी मुझे नहीं पकड़ पाएगा थैंक यू पार्टनर पेपर में मैंने जो न्यूस दी थी उसे पढ़कर तु मुझे कॉल करेगा यह मैं जानता था अब तु फस गया है आइम नाट अलूजर यू आर अलूजर सूपर किक दिया पार्टनर अलुट मैंने सूपर तो हो कि को अलु़ शो करेंगा रिशनों मिमम खारो अखाँ ॉब मिमम libre मिमम प्रूभ प्रूँीर, पराहीच सकता के टाओ जाँ V она. झाल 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 तीदी तुम इतने उदास क्यों हो मजे कुछ समझ नहीं हारा I told you I told you यह इंडिया से आया हुआ एक स्पेशल केस है सर पर ज्यादा चोट लगने की वजह से ब्लॉड क्लॉट हुआ है पेशेंट है पेशेंट लॉस्ट लॉस्ट इस मेमरी पार उसे उब्सेशन में रखा गया है तुम सब को उसकी बहुत केरफुली देख भाल करनी है दक्तर ली कमिंग जाएंग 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 तो मारी चमणी उतार चाइटू बन वादूगा दो दो दिनों से तुम लोग मीटिंग कर रहा है और मेरे पेशेंट को किसी ने ने देखा मुझे टेंशन हो रही है अगर मैं अपने पेशेंट से नहीं मिला तो यह सब जाएंग प्रोब्लम मिला परविकना कि आ पएशेंट है अगर्एंग जाएंग ने थीक्तर से यहां यहां पाण्यों के वाद आफ यहां जाएंग यहां मैं मैमर्ड लॉस्त तब्सक्था क्याम सबस्वेंग लुद्रल में इस्थे अर पेशेंट बन आरे हैं रहा वोके सिर्फू समी। मैं यह पूरा मलेशा गुमलीजा जिस गुमलीज थूड़े धांटे फिटे हम दोनटे धनते पर प्रभर्र भूल हम देश्यों है यह फिर ना लिखिलते है कि दूएजेर डिश्टर है यह हैं अधिक आरे कोमाने सप्काने सब्गर्श और प्रशय दौकर आसो ब्हुर अध्यदी लगा तुक्तर हैक यह अंब करेक्छों तुक्तर हैं हम the ड्रॉड़ वह भ्हा यह किनी मार स्वा बताव कि तुक्तर और में। में कब से बता रहाँ तुझे तरॉड़ टॉड़ यह खैक ठा़ एसमुट़् यहाऍर ञां त्रॉड़ फिसक्रमीन को गई दॉट्टर बनाते मैं सच में पेशेंट बन जाओंगा था इस थी इस फिटल में क्या हो रहा है सब़्य एक इस एक बारा दिमाग ब्राव वह खराब हो गया है तोली द ब्रेन ब्राइ इस ड्राय क्लीन मतलब अब उसे पुराना कभी कुछ भी याद ही आएगा क्यों नहीं याद आएगा अभी उसने मुझे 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 सब याद आ गया ऐसे ही उसे डे और नाइट मारते रहोगे तो उसे सब कुछ याद आ जाएगा नहीं उसे प्रॉबलम प्लीजे क view back me to my room ओड़ ऑफिश्टेर पले बच्व मेरेखम प्मा मेरेखम है यदूं सब्कलाब ने धिक नहीं ये ऐागसा इतनी टेंशन को ले रही हो इच सो बड़ोगे कुछ टूस्ट कोंड़ 가운데 केक केक करके उड़ता रहता था ना इसे लिए उसका दमाग बिलकुर खा लिया हो गया है अब मुझे रिलाक्स लग रहा है वो मुझे दिस्टर्ब करेगा इस बात की बहुत टेंशिन थी अब जाकर मुझे रिलीफ मिला वो नहीं चाहिए तो उसका दिया हुआ गिफ्ट क्य मैंने एक्सपेक्ट किया था उससे भी ज्यादा इंट्रिजेंट ब्यूटी हो तुम क्यों मेरी बात मानोगी प्लान सी फ्लॉप हुआ तो प्लान बी रेडी है वाट इस प्लान बी पेशेंट और बैन पजार इसका मतलब यह मेमोरी लॉज सब बूल जाना कोई बीमारी न बाइब चाहिए जंगली बिली है क्या पुरी तरह से काट खाया बॉपरे बच किया क्या हुआ था एसे क्यों मार रही थी उसे मार रही थी उसे जान से मार आ थी हम क्या कह रहा था वो सब भूल गया तो उसकी लाइफ अच्छी हो गई यार करने से पहले वह खुश था और प्यार करने के बाद भी वो खुश है मार दियाना चोड़ दो उसे उसे ऐसे नहीं चोड़ूँगी मैं उसके सामने ही शीरंगा से शारी करूँगी मैं और यही सोच सोचकर वो धीरे धीरे मरता रहेगा देदी अगर घर में पता चल गया तो मैं तो नहीं बताऊंगी और तो भी नहीं बताएगी अब उसे उसकी लाइफ की असली किक मैं दूंगी गेम स्टार्ट्स नाव बच्चे लोग शादी के लिए मान गए बहुत अच्छा लग रहा है मुझे जिन्दगी में इतना कुछ कमाया है लेकिन आज जितनी खुशी मिली है उतनी कभी नहीं मिली थी इसके लिए तो यह पार्टी है अच्छा आपका दामाद तो यहीं सेटल हो गया है कहां है वो मत करना पच्चता होगे बाहर के दिश में भी आके तुने मुझे परिशान करना नहीं चुड़ा कात के रख दूंगा अपना मुझ बंद राख अरे तुम पापा ओ आओ आओ बेटी तुम्हारे पती कहां है दिख नहीं रहे यहां पर पापा उन्हें छोड़कर मैं कैसे आ सकती हूं आप ज़रा उधर देखिए तो आप ही हैं मैं पहचान नहीं पाया नमस्ते क्यों जीजा जी लेट कैसे वोड़े पिछले एक साल से आप यहीं पर हैं मैंने एक मडर अटेम्ट किया था इंडिया के पुलिस इंस्पेक्टर के कार के नीचे बॉम रख दिया जो फट गया एक लड़का और लड़की के क अब कर देड़ा था अरे मुझे अपनी बेहन को देख रहा था वड़े और यहां इंडिया मेरे इस लड़के के साथ प्ढ़ आरे मेरे ससूर को पता चल गया तो मुझे एरो प्लेन में चला कर दब दएगा उसके बाद इंस्प्रक्टर यह क्या वहां उन दोनों ने प्यार किया यहां यह दोनों शादी करने वाले है वह इतना सीधा नहीं है अगर उसे पता चल गया तो वह यहां जरूर आएगा जरूर excuse me yeah address bella please यह है आपका नाय आपका नाय आम राज परकास राज कब आता हो मुझे खुदी पता नहीं आपक्यू पापा यह मेला फ्रेंड है इंडिया से आया है श्री रंगा श्री रंगा अगर तू हाथ मिलाएगा तो मैं भी मिलाओंगा पार्टनर बेचारा इसकी यादाश चली कई है ट्रीट्मेंट के लिए आया हुआ है हाथ से हमारे साथ ही रहेगा अगे बापा ओके हम सॉरी सॉरी क्यों सर वो जो डबा वाली पास्टेंस है उसको भूल कर प्रसेंटेंस में खुश हूँ रुक तिरा भी कुछ गदी इधर आओ तुम पाकल हो गई हो क्या उससे लाकर अपने घर में रखोगी क्या प्लान है तुम्हारा मेरा बताता हूँ अ चॉकलेट खिला रही है और रिविल आवरीटिंग आवरीटिंग यार पुराना सब कुछ बूल के लगता है ब्लैंक हो गया है इसनी वह मुझे पहचार नहीं पाया अब एक कीको अब देख दर सब क्या करता हूँ दगेम स्टार्ट्स ना अब कि एक किको तु पुराना सब कुछ भूल गया है ना मेमरी चीप सब इरेज हो गई है अब मैं तुझे देता हूँ किक यह साफ है और यह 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 कॉंड़ा हेलो क्या है प्रिकाश नहीं जगा है ना नीद नहीं आ रही है सच्छी कहूं तो मुझे भी अकेले में बह होड़ी कर्माट रहेगी आपको कोई तकलीफ तो नहीं ना प्राबलम थांक यू परकाश नेंच नहीं पहन है क्या हो यहां पर मैं ऐसे ही सूता हूं अगर मैं कपड़ पहलों तो बर मुझे नहीं आती आना प्रिकाश में ठंड बहुत रहती है तू पास आ जाएगा तो ह अब आपी लोग मुझे बचाओ कर रात को तुम ने उसे सवर्ट दिखाया क्या तेल मी तेल मी प्लीज दिखाना तो चोड़ो अगर थोड़ा गड़बड हो जाता तो मुझे सब कुछ दिखा रहता है वह सही आदी नहीं है वह सही आदी नहीं है क्या हुआ हमेशा मुझे परेशान करता है तुमसे कुछ नहीं होने वाला अब मैं अपने स्टाइल से हानल करूंगे इसे बोल सकता हुआ हम उसे पहचाना मुझे नहीं है तुने अभॉल सकता हुआ इसे तो नातमे इसे यह न मैं भी वह है सचका हूं तो हम दोनों सर्फ फ्रेंज नहीं है हम लवर्स है हो फेही नहीं सकता मैं नहीं मानता मानना बड़ेगा वो कैसे oh my god कुछ यादाया कुछ यादाया कुछ यादाया थोड़ा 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 बताओगी तो कैसे यादाएगा एक साथ पूरा बता दो ना और तब ऐसा हुआ कि तब क्या हुआ सब भूल गया था मैं यही समझीजे न तुम लेकिन मुझे सब कुछ यादाया कहा तक यादाया इसने जहां तक बताया वहां तक मुझे यादाया औरे कंटिन्यू कहा रहा है को रो दीदी हां यादाया रहा है मुझे है यादाया रहा है हैं यादाया जाए खिल गुछ पर आव यादाया है मुझे हां इसको नाम किया है कहां जा रहे हो तुमसे बचने के लिए लेकिन तू हल्वा के जैसा नहीं है हल्वा वह हल्वा तेरे जैसा दिखता है काई बे वह बाइक बचने के लिए पागल से पागल किया पता नहीं पर मैं उससे बहुत नाराज हूं और जो कुछ भी कहता था उसमें कुछ नया- नया सलगता था और उसकी किक मुझे बहुत बहुत अच्छी लगती थी एक बात बता क्या सच में तुमने उससे इतना प्यार किया था यह सुनने में बहुत मजा रहे हैं इतना प्यार किया था उससे और हमाला कैसे हुए पता है तुम्हें अभी से अलग होने की बात क्योंकि तुमने मुझे अच्छा फील नह जूट मुझे नहीं पता लेकिन उसके अंदर तुम्हारा जो करेक्टर है ना सूपर है वागए एकदम सूपर है हाँ क्या यह कैसा ट्विस्ट देकर चला गया आपने बिल्कुल सही का था सर वैसे ब्रेसलेट बैंगलूरू जूलरी शॉप से दो कशेष कियें वह पर्चेष करने वाले डौ लोग कौन है मुझे उनकी पूरी डीटेल्स बेजो एक डीजीपिस आमने पूछेश की है और दूसरा एक लड़की ने खरीदाएं सर हाँ सर उस लड़की के डीटेल्स तो हमें नहीं मिले हैं लेकिन डिलेवरी जहां पर की गई हो उसका एड्रूस है हमारे पास ओके ओके उस एड्रेस पर जाकर उस लड़की के बारे में जल्दी से पढ़ा दो कि हमें आपके बेट्रे को दूर जाकर इतने दिन हो गये हैं अभी तक एक फोन भी नहीं किया वहाँ जो कर रहा है यहाँ भी कर सकता है ना मलेशिया जाने की क्या जरूरत थी वो जब भी काम से रिजाइन करके आता है तुम उसे सुना देती हो अब जब वो सिंसेरली काम कर रहा है तो उसे करने दो ना स्वाती जी है क्या स्वाती? हाँ माफ किजे इस नाम का यहां कोई नहीं रहता ये लड़की कौन है ये लड़की इन्होंने एड्रिस यहीं का दिया है देखिए हम लोग इस घर में साथ साल से हैं इस लड़की को इस घर में ही क्या इस एरिया में भी कभी नहीं देखा है मैंने उस लड़की को नहीं जानती हो ऐसा क्यों बोला तुमने तो क्या वो मेरे बेटे को छोड़कर चली गई मेरे बेटे के साथ हमेशा रहूंगी ऐसा प्रॉमिस क्या था उसने एसी लड़की के बारे में मैं क्यों बताऊं नाम भी ठीक से नहीं पता है किसले ढूंड रहे हैं क क्या चल रहा है यहां पर यह लड़का मेरी बात क्यों नहीं सुनता है मुझे देख कि अशा लग रहा है कि वह जान मुझ के ना तक कर रहा है वह यहां इसे खड़े क्या हो जाकर पूछो ना मुझे उसके उपर डाउट है अच्छा हम यहीं हूं यहीं तो हो ना मैं यहां हूं तो यहां नहीं हूं दूसरी जगह हूं तो यहां हूं ऐसा लग रहा है अरे जल्दी कुछ करो हल्बा प्लीज अगर तु मार दा तो यह कपड़ा उठा के मुझे माल के देख अवे कविने तुझ में मेरा चेहरा देखने की दाकत है क्या मेरे लाल तुझे कौन डरता है हल्वा तो तेरी आदास्त नहीं गई नहीं मुझे सब याद है बता देता हूं सब कुछ उस रलकी को बता देता हूं तुने को जान से माने का प्लाइन मनाया पुलिस इंस्पेक्टर की कार में बम आए नकली पासपोर्ट पर मेरे पास में है जा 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 बता देना जा यह सब क्या है बे अभी चल रहा है वो गेम अच्छा है ना जिशूम I am Sachin Tendulkar, no I am Goli Who is the call center? Hello? Hello? Where is my patient? He is not the patient He has no memory loss Silent! Why sir? This is hospital Why? Nonsense rascal I am a doctor I believe sir He has no memory loss He has no memory loss Memory loss How many times do I have a memory loss? I believe he has no memory loss Is here two years before What happened to me was you But everything else was told What happened there And everything else happened Two minutes after everything was wrong You know I am doctor She is not doctor You are a doctor बजा देगा मैं किसी और मुझे पता चल गया क्या हम उसे पुरानी सारी बात है याद आगी है उसकी याद दास के बारे में चोड़ो मुझे तो अपना पूरा फ्यूचर याद आने लगा है उसे पंगा मतलो हां मुझे में कपड़ा डाल के मारेगा मारेगा क्या पागलो जैसी बात तरह रहे हो तुम मेरे साथ ही गेम खेल रहे हो हां गेम उस नहीं स्टार्ट किया है अम लोग तो सिर्फ दर्शक है दर्शक लगता धिमाग खराब हो गया चलिए हम से सब लोग मुझे ही डाट रहे हैं हाँ तु यह क्या कर रहा है तु आदमी नहीं मेंटल आदमी को तुने मेंटल डॉक्टर मना दिया कितना बाकी है भर दाश करना पड़िगा अभी तो सर भी बाहर नहीं आया है अभी थो पूरी बाहरानी बाहर आने पर तुमें एक शॉकिंग नीउस बतांगा तेरा जीजा इस चोर को ढूंड रहा है ना माना कि वो मलेशिया आया है लेकिन इंडिया में रेगुलर्ली चोरी करता था अचानक से साइलेंट कैसे हो गया चोरी छोड़ दी गया और ये डिसेंबर सोला क्या है डिसेंबर की उस्तारिक के लिए अभी बहुत दिन बागी है अगर उसने चोरी करना छोड़ दिया है तो फिर ये टागेट क्यों बताया एक्शली उसके चोरी का मकसद क्या है ये पता करना होगा इस बार वो मलेशिया में आखिर किसे लूटने आया होगा अगर वो लूटेगा तो किसी अनराई को ही लूटेगा वो इंडिया से जुड़े लोगों को ही लूटेगा यही वो टेलेफोन बुथ है जहां से उसने फोन किया था यानि वो यहीं कहीं रहता है यहीं कहीं आस-पास जरूर वो यहीं कहीं रहता है झाल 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 को उत्योरी विटेता Excuse me Yes I'm a police officer Can I see the CCTV footage झाल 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 झाल, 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 कि तुझे हमेशा ड्यूटी की ही पड़ी रहती है क्या यहां आने के बाद भी उस चोर के बारे में सोच रहा है मुझे यह बता तुझ यहां लड़की देखने आया है या फिर उस चोर को पकड़ने अगर तुझे कुछ हो गया होता तो छे यह क्या बात हो एंकल इतना सिंसियर आफिसर आपको कहा मिलेगा और आप उपर से उसको डाट रहें अरे इन जरूर मिलेगा जरूर मिलेगा वह नहीं मिलेगा अब इंटजार नहीं करेंगे कल के दिन अच्छा मुहूरत है मैं सोच रहा हूं क्ली कर देते रहें से मिटींट के बारे में मिलें के वड़क क्या मोसटेका याप अब आधा नहीं और भकवास अग्ले हवते कर दिए था और ठीक है सीडर ऑगले हट थे यहाइंगेज्मेंन फिकल कर थाइंक्यू अरुन बेटा वन मंथ बैक मीटिंग फिक्स की मिनिस्टर्स मीटिंग इन मलेशिया ये मीटिंग कब फिक्स हुई है पता करो तुम कभी कभी कैसा करते हो मुझे समझ में नहीं आता है तुम्हारा नेक्स्ट प्लान क्या है तो बता किक के लिए मैं क्या करूंगा पता है पुलिस के सामने सरेंडर कर दूंगा मैं सरेंडर करते ही पुलिस को तेरा नाम भी बता दूंगा अच्छा होगा जेल में किक मेलेगी अब मैं क्या करूं भाग जाओ यहां से तु फिर हां हां मैंने ही कहा आपकी कहाने खतम होने से पहले यहां से भाग जाईए देखो हम दोनों अलग क्यों हुए आज यह तुम्हें सुनना ही होगा मैं नहीं सुनूंगा यह बहुत इंपॉर्टेंट है देखो बार-बार परेशान मत करो हां दो दिन बात तुम्हारी एंगेजमेंट है जाकर उसकी तैयारी करो यह कैसी बाते कर रहे हो तुम मैं किसी यह पोल के लिए तुम्हें हुए बाती है हकीकत में क्या हुआ था यह सब याद रहता है तो तुम्हारे कारण में जॉब सब्चा करें और वह ऽच्वारी को कि और ल Pal 6 Latin Number तब आई लव यू कहा नोग तब तूमने दिल तो एक मिनिट के लिए रुग ज़िया था पता है तूमे ऐसे क्या खूरी हो कुछ याद करवाना चाहती थे थे न तुम पुछ बोल ला चाहती हो न तो बोल लो बल लो बोल लो तुमने तो कहा था तुम्हें पुरानी बात य तुमने मुझे फिर से जूट कहा ना यही एक सच है यही हंडेट प्रसेंट शोर है मगर तुम्हारी मेमरी एक दम सूपर है तुम कुछ भी नहीं भूली सब याद है तुम्हें देखकर तो अब मुझे प्यार के नाम से भी नफ्रत होने लगी है तुम यह एक्टिंग कर रही हो ना वाट मुझे दिल में रखकर किसी और से शादी कर रही हो यह एक्टिंग नहीं है क्या मैं तुम्हें बूलने की आक्टिंग कर रहा हूं और तुम मुझे अपने दिल में रखकर भूलने जैसी आक्टिंग कर रही हो ना क्या फरक है इसमें तुम्हारे साथ जितना वक्त बिताया मैंने वही बहुत है मेरे लिए तुम अलग होने के बारे में सूच रही हो ना जो याद रखना चाहिए उसे बूल रही हो तुम अपने आपको धूखा दे रही हो पापा आपसे मुझे कुछ औरजन बात करनी है यह एक इंपोर्टेंट में पापा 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 लिसन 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 हलो सर मिनिस्टर का मलेशा का प्रोगाम पिछले मैंने ही कन्फर्म हुआ है सर वो इंडियन गौर्मेंट के ऑफिशल टूर पर गए हैं सर सम्टिंग इस रॉंग उसने मुझे क्लू दिया था मलेशा फ्लाइट नंबर मिनिस्टर की मीटिंग फिक्स हुई है वो भी मलेशिया में अगर ऐसा है तो उसे मिनिस्टर की मीटिंग के बारे में पहले से पता होगा इन लोगों के प्रोग्राम का और उसके प्लैन का सरकारी जमीनों का डी नोटिफिकेशन करके गरीब लोगों के हग चीन कर यह 300 क्रोड रुपे कितनी मुश्किल से कमाएं अब इन रूपेओं को मुझे डॉलर में बनाना है जिसके लिए मुझे बहुत ज्यादा चिंता है डॉन्ट वरी सर इस वक्त मलेशिया में जो स्टा जरूर बनाया होगा वो कोई न कोई गेम जरूर खेलेगा मिनिस्टर्स और ससुर्जी की भी कोई लिंक जरूर है यानि वो उनके आसपास ही रहेगा वैसे अभी उनके साथ नया कौन शावल नहीं हो सकता कहीं कोई कड़ी मिस हो रही है हाई पार्टनर उसके करेक्ट पार्टनर आप ही है सर हां रंगा श्री रंगा ये मेरा फ्रेंड है इंदिया से आया है श्री रंगा अगर तू हाथ मिलाएगा तो मैं भी मिलाओंगा पार्टनर प्रेंड पार्टनर वाल ये पार्टनर वाल तो मिलाओंगा तो मिलाओंगा है वेरी मारे, बोलholesा ररे, योरे जोरेजिक मारे, युरे जोरे जिन हारे, जिन हारे, जिन हारे भाई आए पार्टनर इन क्राइम चोर है तू मेरे लिए पैसा सब कुछ है हु? पर्र प्रोच मेर शुड्ल कि अ कि जय हूआ और कि यह बढे हैं कि अPO når पह बढ़े हैं यू जधे हैं कर दोडनून कर दा दो सेथआ कर दो कर दो मैं घूऊए़न अऊ भी कर दो तक दो से, भी ए पा क崩ा कर दोगह लोन पनी अ ऑँ sa दो दो, की भी कर दो सिर से, जो दो आडने के ते हैं जा आवसे दो इंप को डार दो क्ल視 IP अब जड़ें तATHAN कर दो कि अपन्हाद टुछमा कि अपन्हादे लग एक अपने लग गप Mmm कि अपनी कि लग लुग में हमेड़ें लगादे लग अ प्रफ्रीज कर दो दो कमा दो शीजु कर दिए दो नगा... अजिए रिए खासे वह तो नगा... भी से यहो चिए यहो पीजुँ यहाज कि अजिए इसाया आपे वहाए... छो नगाए... अजिए यह बंधान रिया... वहाएएट कि वहाएबिए... यूलfed क कि पाल दाओ मुषबगा जिए दुड़ पेल झायां कुछड़ास यूह के सिभा जे डिए धर कि व कि पाली दॉट झाल को झाल sab États भाल हाँ, मेरा बेटा चोर है, चिक के लिए चोर बना मै विठ्ठल, मेरी बीवी सपना, मेरी एक बेटी भी है मैं एक प्राइवेट कंपनी में काम करता हूँ, मैंने की दस हजार सैलरी, सुबह आट बजेट इफिल लेकर बच्ची को स्कूल छोड़कर भाग भाग कर मैं बस पकड़ता हूँ, और आफिस पहुचता हूँ, शाम को घर लोटने के बाद अपनी बच्ची के साथ कुछ दे हमारी, बड़ी-बड़ी इच्छाही नहीं थी, जो अगवार ने दिया था, उसी में खुश थे हैं, मगर, माँ, जब बच्ची की बीमारी के बारे में डॉक्टर ने हमें बताया, तो हमें कुछ समझ नहीं आया, बस इतना समझ में आया कि ट्रीटमेंट के लिए बहुत खर्च होगा, और ट्रीटमेंट जल्दी से शुरू नहीं किया, तो बीमारी पूरी बॉड़ी में पहल जाएगी, और हम हमारी बच्ची को खोदेंगे, आज मेरी बच्ची अपने बीमारी के साथ लड़ रही है, और हम लोग पैसों के लिए लड़ रहे हैं, अभी तक जो कुछ भी बचा कर रखा था, इनीशल ट्रीटमेंट में ही खर्च हो चुका है, हाला तब हमारे हाथ में नहीं है, ह उसे अपनी आखों के सामने हम मरता हुआ नहीं देख सकते थे, इसलिए उसे अनाथ आश्टर में चोड़ कर, हमने फैसला किया कि हम स्यूसाइड कर लेंगे, हमें गलत मत समझीगा, हमारे पास दूसरे कोई रास्ता नहीं था, किक्कु, येलो, तुम्हारे डोनेशन के पैसे, किक्कु, अंकल, मैं मरने वाली हूँ, आपको भी पता चल गया क्या, इसलिए आप मुझे यहाँ देखने के लिए आ गये, मेरे पापा पैसे लाने के लिए गये है, वो जरूर आएंगे, उनके आने के बाद मेरा ओपरेशन हो जाएगा, उसके बाद मैं ठीक हो जाओंगी, जो भी इजी मिलता है, उसमें कीक नहीं होती है, ऐसा आप ही कहते हैं ना, अंकल, वो भी सही है, मौत इतने आसानी से आएगी, तो कीक नहीं रहेगी, मुझे डर लग रहा हैं, अंकल, तुम चिंता मत करना, वो भगवान तुम्हें बचा लेगा, टोनी मेरे साथ खेलना चाहता है, लेकिन मुझे से नहीं हो रहा है, अंकल, अब मैं कभी नहीं खेल पाऊंगी, अंकल, यह बहुत ही सीरियस केस है, 24 गंटे में अगर बच्ची का उपरेशन नहीं किया गया, तो इसके बचने की चांसेस बहुत कम है, मैं अल्रेडी इसके पेरेंट्स को बता चुका हूँ, आपको भी बता रहा हूँ, सुभे तक अगर 20 लाख रुपे नहीं डिपॉजिट किये गए, तो बच्ची का उपरेशन इंपॉसिबल है, ठीक है डॉक्टर, मैं ले करा दो, सर, आपको हेल्थ मिनिस्टर के पोस्ट से हटा दिया गया, हो मिनिस्टर का पोस्ट दिया गया है, सर, देखे, अब मैं आप लोगों से माफी चाहता हूँ, क्योंकि मुझे यहां से ज़रा अर्जेंट में जेल के प्रोग्राम में विजिट करना है, सर, नमस्ते सर, ओ, तुम बोलो, क्या हुआ, सर मुझे 20 लाख रुपे बिचाई है, चोटी बच्ची है, सर, उसके बाबाब आपने मेरे सामने सोसाइट कर लिया है, उस बच्ची का दूसरा कोई नहीं है, सर, सर, आप मंत्री, अगर आपने कुछ नहीं किया, तो बच्ची नहीं बचेगी, देखो, तुमने जो प्रॉब्लम बताई, मेरी समझ में आ चुका है, अब मेरी बात सुनो, देखो, सरकार, इस तरह से हर एक के लिए अपना ख़जाना नहीं लुटा सकती, सर, इसके लिए कोई तो फंड रहता हैगा ना? लेकिन तुम जितना मांग रहे हो, ये दस लाग, बीस लाग नहीं होगा, पचास अजार या फिर एक लाग दिलवा सकता हूँ, मतलब आप नहीं देना चाहते हैं, मैंनत करके कमाने वालों को एक रुप्या किलो चावल देखकर आप आलसी बना रहे हैं, नौजवानों को नौकरियां दे रहे हैं, गरीबुगों को आप घर दे रहे हैं, किसानों को फ्री में बिजली भी दे रहे हैं, कर्दा भी देंगे और election टाइम पर उसे माफ़ भी कर देंगे नहीं सर, आप सबको कुछ न कुछ दे रहे हैं, लेकिन बच्चों को कुछ भी नहीं दे रहे उनने कोई पाप किया है क्या बच्चे लोग वोट नहीं डाल सकते इसलिए ना आप समझ में आया पापा इस गर को बेचने पर कितना पैसा मेलेगा बैंक वालों को मिलेगा ओ मतलब इस पर लोन है कि आपके अगाउड में किना प तूने खुद आकर मेरे पैर नहीं पकड़े ना तो दस लाक रुपे क्यों रे तू आकर खुद मेरे पैरों में गिर जाएगा मैंने चैलेंज किया था ना तो फिर बता ऐसे कैसे मैं पैसे दे दूंगी आरे आरे यह क्या कर रहा है थे बहुत बहुत धनिवाद माजे चलो आरे चलो कर दो कर दो कर दो कर दो क्या हुए आंके एक बार हास्ड जो जरा थेंक यू अंकल आज टोनी का सपना पूरा हो जाएगा अंकल अब मैं भी टोनी के साथ जम कर खेल सकती हूँ न डॉक्टर अंकल ने मुझसे कहा कि अब मैं भी खेल सकती हूँ ये सुनकर टोनी कितना खुश होगा पता है अंकल क्या आपका भी कोई सपना है अपना सपना पूरा करने में कोई कीक नहीं है मगर किसी दूसरे का सपना पूरा किया तो सही कीक है wonderful यह यह य॥ Incredibly य॥ य॥ बच्चों के अंदर भगवान कवास होता है इन सब को देख के यकीन हो जाता है सर, इन लोगों में से हर कोई बच्चा किसी न किसी बीमारी से लड़ रहा है सर मगर ये लोग अपना दर्द भूल के हम लोगों में से किसी एक की जान बचने की खुशी और संतोर से इन लोगों के चेहरे खिल गए हैं सर इन में से कई ऐसे बच्चे हैं जिन्हें कोई मेडिसीन दिया तो उनका बचना मुश्किल हो जाएगा सर लेकिन कई ऐसे बच्चे हैं जिन्हें मेडिसीन मिल जाए तो वो बच सकते हैं सर मागर हमारे पास पैसे नहीं है सर वहाँ देखिये उसे वो कुछी दिनों का महमान है सर और उसे पता भी है फिर भी उसके साथ रहने वाली एक बच्ची बच गई है इस खुशी में वो खुशिया मना रहा है सर हमारे एक आश्रम में जब इतने सारे बच्चे हैं तो सोचिए इस शहर में इस राज्य में इस देश में कितने लाख बच्चे ऐसे होंगे एक बार सोच के देखिये सर ऐसे सभी बच्चों की लिस्ट मुझे चाहिए है यह तुझे मजाक लग रहा है क्या एक बच्चे का उप्रेशन के लिए हमें कितनी परिशानी उठानी पड़ रही है इतने सारे बच्चों की जिम्मेदारी लेकर तु सबके सामने हीरो बनना चाहता है क्या यह मैं जनता के ऐसे लिए नहीं कर रहा हूँ यह मैं अपने लिए कर रहा हूँ ए अदीमो वो जो अंदर बच्ची सोई है न उसके चेरे पर खुशी देख के मुझे कितनी किक मिली इन हजारों बच्चों में जब खुशी देखूंगा तो कितनी किक मिली बिस किक के लिए और इं सारे बेटा दूसरों को खुशी बांट कर खुश होता है, अब तक मैं मेरा बेटा क्या बनेगा, क्या करेगा यही सोचता रहता था, लेकिन उसने चोर बनकर मुझे सर्प्राइस कर दिया, उसके अंदर की इंसानियत बाहर आ गई, अब उसे देखकर मुझे गर्व होता है, बेट लोजए, आयामं म लूज़र ऐलु लो, सूफ है linlo कैंब धिश्तिता मुझे हां अचार कोके क्या भास कुने हां हाल आरो, हार जाने के इस दुख को तूम अच्छी तरह कवर कर रहे हो, एक तुम रल चुप, बताूं बता हूं, इस अबताूं फर्स्ट टाइम लाइफ में हार गया नो इसकी भी जबरदस्ट किक लगी है कुछ अलगी किक है बॉस हार गया तो दुख में नहीं रहने का सेलिवरेशन करने का मनुष्ट जिस दिन इस सच्चाई को समझेगा उसे कोई नहीं हरा पाएगा सिर्फ एंजॉयमेंट किक पे किक ड्रिंक पे ड्रेंक बॉस तुम्हें भी ये करना ही पड़ेगा बॉस ओके अंजॉय बहुत बढ़िया है तुम्हारी ये फिलोसफित बिल्कुल सही का बॉस मेरे फिलोसफित तो घबराओ मत वो लोग नहीं जानते तुम कौन हो मैं यहां तुम्हें पकड़ने नहीं आया अब तक तुम्हारी स्ट्रेंथ और मेरी वीकनेस दोनों एक ही थे अब तक तुम कौन हो ये मुझे नहीं पता था लेकिन अब पता चल गया है हम दोनों की मनजिल एक ही है तुम् प्रूंए इसा नहीं करूंगा कियों पता है यूँ आर माइक पाटनर तुम्हें अभर किह साथ रेड हेंडेड पकड़ना चाहता हो कि तुम बैढ़े तुम्हारी हर मूवमेंट के बारे में मुझे पता रहेगा तू चोरी करना तो चोड़ अगर चोरी के बारे में तुने सोच भी लिया न तो तेरे शरीर के एक-एक अंग के मैं टुकडे टुकडे कर दूँगा पार्टनर फाइव हंड़ेड क्रोर्स एलेक्शन फांड पार्टी आफिस दोपर ठीक बारा बजे कल ही रेड हेंड़ेड पकड़ना चाहते हो ना पकड़ लेना अब लगी ना तुझे किक श्री रंगा या रंगनाथन देख लेंगे मिनिस्टर्स हो या मिले ठीक से चेक किये दिना किसी को अंदर आने मत देना यहां आने वाले हर शक्स को अच्छे तरह चेक करो सिक्यूरिटी रूल्स फॉलू करो मैप लेकर आओ मुझे अभी और इसी वक्त मैप देखना है अफिसर इतनी टाइट सिक्यूर्टी क्यों पार्टी ऑफिस में टेररिस्ट अटैक के धंकी आई है फॉर्मिशन तो मैंने ही दी थी ना जिएदा मागों गे तो नहीं मिलेगा जितना देनी की बात हुई है सिर्व उट नहीं मिलेगा जलो बैठ जाओ बैठ जाओ पैसे गिन लिए ना मुझे इन पैसों को डिस्ट्रिबीूट करना है ये पैसे अच्छी तरह से डिस्टिभीूट हो गए ना तो मेरा सेम बनना तय समझो ऐसा ही होगा संटिंग इस रॉंग कुछ थैंक रबड जरूर है जिल-जिका-जिका-जिका-जिल-जिका-जिका-जिका एक बद चान लो इस मंत्र को पढ़ने के बाद जो भी काम करोगे वो सब पूरा हो जाएगा हां होगा होगा ना पिछली बार जो हुआ वो अद्बूत कम था तुम्हारी बात मान कर सारे पैसे को मैं विदेश में रखाया था पर हुआ क्या हमारी देश का लड़का पहुंच गया और सारा माल समेट कर अमारी मुझानिवाल जीन कर चंपत हो गया हाई पाटनर मैंने कहा था ना कि तुम्हारी हर मुवमेंट पर मेरी नजर होगी है गुड़ बॉय बारा बचने में अभी आधा गंटा और है अगर तु जबान का पक्का है तो चोरी जरूर करेगा तुझे चोरी करते हुए मुझे अपनी आँखों से देखना है कम एक पुलिस आफिसर को अपने पास बिठा कर चोरी करने में सुपर किक मिलेगी वैसे तुम्हारा प्लान क्या है हाँ जल्दी बता दूँगा वैसे बास मेरी वगल में तुम बठे हो तो हम फ्रेंज बन गए ऐसा बिल्कुल मत सोचना तुम पुलिस हो और मैं चोर हूँ कि वहां पर पूरे तिन सो पुलिस तैनाद किये हैं समझा तु एक कदम भी आगे नहीं रख पाएगा अगर तु वहां पहुच भी गया ना तो वहां तैनाद सारे पुलिस वाले तुझे गोलियां मार कर तेरा सीना चल्ली कर देंग यह सब बोलकर आप मुझे टेंशन दे कि वहां आप तैनाद मोर कैना तेर को यहां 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 जुलिस तैनाद मेरे तो आर तुम्हां यहां प्रणके तुम्हां अज़ो पार्टनर इस अपर मुझे डाउट आ रहा है उस लड़की के मामले में आप मुझे से रिवेंज ले रहे हैं ना मेरे लिए तू इंपॉर्टेंट है वो लड़की नहीं अज़ा इसी डायलोग सुनने का तो इंतजार था कमान कमान आजाओ जाओ इस पैसे को देखकर उस चोर की याद आ रही है अरे अपनी बगवास बंकर उस चोर का नाम सुनते ही मेरे दिल की धरकने तेज होने लगती है स्वामी जी पैसे गिन भी लिया और पैक भी हो गए अब डिस्ट्रिब्यूट कर सकते है ना एक बार बारा बज्जा ने दीजिए उसके बाद अम्रित घड़ी आएगी तब तक आप इससे सम्हाल कर रखिए उसके बाद आप सम्हालना चाहेंगे भी तो नहीं सम्हाल अभी सिर्फ दो मिनट बचे हैं दो मिनट में पैसे कैसे लूटेगा तो टू मिनिट्स वान ट्वेंटी सेकंड्स मेरे लिए इतने सेकंड्स काफी है तो यहीं बैठा है तेरे सामने मैं हूँ इतनी सारी सिक्योरिटी है कैसे लूटेगा अंदर तेरी कोई सेटिंग है क्य अभी सिर्फ 80 सेकंड बचे सबी लोगों को भीज़ दो हलो हलो बैड मैन बैड मैन कौन है बे तू हलो बैड मैन मनेस्टर तुम्हारे लिए है एक ब्रेकिंग न्यूज बरबर 80 सेकंड के अंदर-अंदर तुम्हारे सामने हो गए कदभुच्चमतकार एक एक स्टाडरिनेरी मैन तुम्हारे सामने आकर तुम्हारे सारे पैसे चुरा ले जाएगा क्योंकि यह है एक पकी इंटलिजेंस रिपोर्ट कान है बे तू ट्रांस्पोर्टर फोर्ट जो खब टता हम मन इपको कर दो, करो परे जाता है जाता है क्या कर गब ए ए ए ए ए ए औरे पहसे औरी मोंए! औरे याँ औरे पाहहuego औरी हो बटकिन जजमान आइएएएए roz अब्वे सॉत जल्दी जल्दी नोग जल्दी तू जल्दी जल्दी कुल शो मक्यों बच्चों को बचाने वाले भगवान की बच्चों को बचाने वाले भगवान की गरिब बच्चों को बचाने वाले की एक्सक्यूज मी यह सब क्या चल रहा है किसी भगवान जैसे इंसान ने अपना नाम भी बताया बिना बीमारी से लड़ने वारे बच्चों के लिए हजारो करोड रुपया दान किया है इसलिए इन बच्चों ने उस इंसान के नाम से यह रैली निकाली है यह बच्चे उसी रैली के हिस्से हैं झाल्ओन ने अपना लुप है लुप है कि पाल्ओन ने रहा है कि बाल्ओन जैस वारे नाम से लुपष मारे यह रहाँ वह रहा है कि अछिए पाल्ओन है है ताइट सिक्यूर्टी है पैसे कोई देख भी नहीं सकता और पलक जब काता ही वो चोर हिंदी फिल्मों की तरह आखों में दूल जोकर पैसे लेकर गाइब हो गया सर वो ए बगवास बंद करो अपनी अपने आपको पुलिस ऑफिसर कहते हो तुम पर भरोसा किया और तुमने अमें बरबाद कर दिया किसी बिखारी की तरह हाथों में कटोरा पकड़ा दिया है तुमने सर मैं सारी डीटेल्स लेकर आया हो सब कुछ चले जाने के बाद डीटे हाई पार्टनर हाव यूख डिसमबर सिक्स्टीन की बाद मैं तुम्हें नहीं मिलोंगा कहा था ना आज मेरा जोइनिंग डे है बास जो काम मुझे बच्चों के लिए करना चाहिए था वो मैंने कर दिया बहुत ही मस्त के क्मिली वो तो ठीक है मगर यह यह मेरी लवर के ल इस ऑफिसर के रूप में देखना चाहती थी अब लवर के लिए इतना तो करने ही पड़ता है ना लवर की इच्छा पूरी करने में मस्त केक मिलती है बस तुम उसके साथ का डिसक्रशन कर रहे हो इमांदारी से फाइल उसे हैंडवर कर दो और उसे तुमने समझा क्या है ट आपकी सारी जाइदाद आप इसके नाम कर दीजिए बहुत अच्छे से सम्हालेगा इसी परोसे पर तो मैंने इसे यहां बुलाया है ओके तुम चले जाओ पार्टनर इन सब को मैं सम्हालूंगा आप सब इसके बारे में क्या सोच रहें मैं नहीं जानता लेकिन जहां तक मेरी बात है जब यह आफिसर उस चोर को पकड़ कर मेरे सामने लाएगा तभी मेरे दिल को ठंड़क पहुंचेगी और तुम यह काम जरूर करोगे सर आप 101% उस चोर को देखना चाहते हो ना सर आपने मुझे देख लिया तो समझ यह कि उसे भी देख लिया हां तो अभी से आप सब को सूपर के